नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे channel AIAPGET-MD UPSC-MO में। तो आज हम लोग बात करने जा रहे हैं ओपीएससी यानी Orissa public service commission Ayurvedic medical officer 2021 की ELIGIBILITY CRITERIA के बारे में। तो कुछ खास ELIGIBILITY CRITERIA इस बार के एग्ज़ाम के लिए रखी गई है। तो सबसे पहले एज क्राइटेरिया की बात करें तो 21 से 32 साल की एज होनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, 21 से 32 साल की एज आपकी होनी चाहिए और 5 साल का जो है रिलैक्सेशन दिया गया है कुछ कैटेगरीज को, कैटेगरी को पाँच साल का रिलैक्सेशन यानी 37 ईयर तक वो इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं। तो जनरल के लिए 21 से 32 साल तक की आयु सीमा निर्धारित की गई है। अब यदि हम आगे बढ़ते हैं, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में बात करते हैं, तो इसमें आपको सबसे पहले तो बीएमएस आपका कंप्लीट होना चाहिए। बीएमएस आपका रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से आपका कंप्लीट होना चाहिए और साथ ही साथ आपके पास Orissa state council of Ayurvedic medicine में आपका रजिस्ट्रेशन हुआ होना चाहिए। तो Ayurveda Orissa state council of Ayurvedic medicine में आपका रजिस्ट्रेशन होना अनिवार्य है और जिनका नहीं है वो अपने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के पहले पहले करा लें। अब यदि हम बात करें एग्ज़ामिनेशन फ़ीस की तो पाँच सौ रुपये है जनरल कैटेगरी के लिए और कैटेगरी के लिए अलग-अलग कैटेगरीज के लिए जो कि रिजर्व कैटेगरी आती हैं उनके लिए ये फ़ीस नहीं रखी गई है, कोई फ़ीस नहीं रखी गई है। जनरल के लिए पाँच सौ रुपये फ़ीस रखी गई है और उसे आप अलग-अलग गेटवे से, पेमेंट पोर्टल, OPSC portal से आप सबमिट कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं मेथड ऑफ सिलेक्शन के बारे में। तो मेथड ऑफ सिलेक्शन आपका बेस्ड होगा career marking plus examination marking के आधार पर, यानी जो रिटन टेस्ट हो रहा है 200 मार्क्स का और लगभग 100 मार्क्स का आपका करियर मार्किंग होगा, जिसके अंतर्गत आपके जो है टेंथ, ट्वेल्थ और बीएमएस के इक्वल वेलेंट मार्क्स रखे जाएँगे। तो अप्रॉक्सीमेट 100 मार्क्स का वो रहेगा, उसमें से thirty three percent, thirty three percent और थर्टी थ्री परसेंट के अकॉर्डिंग आपके कितने कितने मार्क्स आए हैं, तो वो टेंथ, ट्वेल्थ और बीएमएस के मार्क्स जोड़कर टोटल 300 मार्क्स में से आपका सिलेक्शन निर्धारित होगा, जो कि मेरिट लिस्ट आ जाएगी। सभी प्रकार की मेरिट लिस्ट आने के उपरांत इसमें आपका सिलेक्शन होगा।
तो रिटन एग्जामिनेशन कहाँ होगा? तो ये कटक और भुवनेश्वर में होगा। और एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात इस एग्जामिनेशन से रिलेटेड है कि आपका जो है स्कूलिंग उड़िया लैंग्वेज में होना अनिवार्य है, क्योंकि ये उड़ीसा से संबंधित है और वहाँ के क्षेत्रीय लोगों वहाँ के क्षेत्रीय लोगों के लिए उड़िया भाषा एक प्रचलित है। तो उड़िया भाषा कंपलसरी रखा गया है, कम से कम स्कूल में आपका होना चाहिए। अब यदि हम आगे की बात करें।